दोस्तों, आज की ये वीडियो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो है, क्योंकि आज हम बनाने जा रहे हैं veg bread crispy cheese roll. नाम सुनने में जितना इंटरेस्टिंग है, खाने में उतना ही टेस्टी बनेगा। इसी के साथ वीडियो शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे पेज पे। वीडियो के शुरू में मैंने एक प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात कही थी। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो के अंत तक बने रहिए ताकि हम उसे आपके साथ शेयर कर सकें। सबसे पहले यहाँ पे हम Bread ले लेंगे चार पीसेस। हम चार स्लाइसेस इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम चार roll बनाने वाले हैं। आप चाहे तो ज़्यादा या कम ले सकते हैं। चारों स्लाइसेस के हम कॉर्नर को cut कर लेंगे। चारों कॉर्नर को cut करने के बाद इन सब कॉर्नर्स को हमें संभाल के रखना है। इनकी ज़रूरत हमें बाद में पड़ेगी। ये कॉर्नर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे इस रेसिपी में, तो इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पेज को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह की रेसिपी वीडियो रेगुलरली देखने को मिलती रहे। Bread के सारे कॉर्नर्स cut होने के बाद उन सबको हम अच्छे से grind कर लेंगे। जब तक ये grind होता है तब तक मैं आपको बताना चाहूँगा, वीडियो के शुरू में मैंने आपसे कहा था कि ये एक प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो होने वाली है। इस रेसिपी को बनाने के बाद आप एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं अपने घर पे, जो कि है आपके शाम का स्नैक्स। Iska taste काफ़ी हद तक PiZza के जैसा लगता है और बच्चे इसे बहुत ही पसंद करते हैं। घर पे बना हुआ खाना अगर बच्चे खाएंगे तो उनकी हेल्थ प्रॉब्लम भी काफ़ी हद तक रिजॉल्व हो जाएगी। स्लाइस के कॉर्नर को grind करने के बाद हमें उन्हें फिर से संभाल के रख लेना है, क्योंकि ये रेसिपी के एंड में इस्तेमाल होगा। फिलहाल हमें ले लेना है रोटी बेलन और जिस तरह रोटियां बेलते हैं उसी तरह हमें इन स्लाइसेस को stretch कर लेना है। सारे स्लाइसेस को आपको सेम तरीके से stretch कर लेना है। और अब बहुत ज़्यादा ध्यान देना क्योंकि अब इसके Ingredients ऐड होने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे यहाँ पर कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक और चिली Flakes. चिली Flakes अगर आपके घर पे ना हो तो चिली Flakes बनाना बहुत ही आसान है, इसे आप घर पे बना सकते हैं। इसके लिए आपको सूखी मिर्च लेनी है, सूखी लाल मिर्च, और उसे grind कर लेना है और उससे आपका चिली Flakes तैयार हो जाएगा। सारे Ingredients मिक्स करने के बाद उसे साइड पे रख लेना है। अब हमें Bread के पीसेस को फिर से लेना है और उसके ऊपर cheese लगाना है। यहाँ पे हमने plain one sheet cheese use किया है। आप चाहे तो आप cheese क्यूब को काट करके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। दोनों ही ऑप्शन इसमें अवेलेबल है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा organo. Organo ऐड करते हुए ध्यान रहे ये अच्छे से चारों तरफ स्प्रेड हो जाए, तभी Iska taste आपको बेहतर लगेगा। Organo स्प्रेड करने के बाद हमें इसे roll कर ले। इसे अच्छे से प्रेस करके टाइट तरीके से roll करना है ताकि जब हम इसको फ्राई करें तब इसका roll ना खुले। तो ध्यान से अच्छे से roll कीजिएगा।
आप इसे अच्छे से सीख पाए इसलिए हमने सेकंड वाला roll भी आपको वीडियो में अच्छे से दिखाया है। देख के आपको कैसा लग रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक और पेज को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये आपके लिए तो फ्री है, पर हमारे इससे बहुत मदद होती है। roll हमारा यहाँ पे बनकर तैयार है। अब ये फ्राई करना पड़ेगा। इसके लिए हम पैन ले लेंगे। पैन में थोड़ा सा तेल। तेल कम्प्लीटली डिपेंड करेगा आपके पैन के ऊपर। पैन जितना बड़ा है उतना ज़्यादा तेल लगेगा और पैन जितना छोटा है उतना ही कम तेल लगेगा, क्योंकि इसको हमें deep fry करना है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने roll को पहले भिगो दिया है कॉर्नफ्लावर वाले पानी में, और उसके बाद Bread के जो कॉर्नर के पाउडर हमने किए हुए थे ग्राइंडर में, उस पर लगाकर हमें इसको फ्राई कर लेना है। तो दोनों ही चीज़ हमने पहले ही प्रिपेयर कर ली थी, जो हमने आपको पहले दिखाया था, और उसी को इस्तेमाल करते हुए एंडिंग में उसको यूज़ करते हुए हमें इसे फ्राई करना है। साथ ही मैं आपको बधाई देना चाहूँगा 15 अगस्त के लिए। 15 अगस्त हमारा इंडिपेंडेंस डे। मेरी और मेरी वाइफ की तरफ से आप सबको happy independence day. Independence day जितनी खुशियाँ हमारे घर लाता है, उतना ही काम लेडीज़ का घर पे बढ़ जाता है। घर के जेंट्स और स्पेशली बच्चे, जिनको बाहर का PiZza तो सबसे ज़्यादा पसंदीदा है, इस 15 अगस्त को आप उन्हें घर पे PiZza का टेस्ट दिला सकते हैं। सबसे simple crispy veg cheese roll, ये खाने में हेल्दी भी है, घर का बना हुआ है और आज के इस महंगाई के ज़माने में ये घर पे बनाना बहुत ही अफोर्डेबल। इसमें जो Ingredients हमने इस्तेमाल किए हैं, ये सारे Ingredients के लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए। आप इसे घर पे एक बार बनाइए, उसके बाद मैं गारंटी देता हूँ कि आप इसे दोबारा ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि ये इतना टेस्टी होता है और बच्चों का ये फेवरेट डिश बन जाएगा। वीडियो के एंड में आपसे सिर्फ एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स ग्रुप में, ताकि लोग इसे सीख पाए और अपने घर पे इसे बनाकर टेस्ट कर सकें। Thank you so much.